नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel Shiksha Academy में। दोस्तों आज के इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं history का एक चैप्टर मध्यकालीन भारत वाला, जिसमें दिल्ली सल्तनत के प्रमुख प्रश्नों का उल्लेख किया जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो का पहला प्रश्न है, महमूद गजनबी के सभी आक्रमण में से सर्वाधिक महत्वपूर्ण आक्रमण कौन सा था? सभी आक्रमण में से, मतलब इसने लगभग सत्रह बार आक्रमण किया था भारत में, इसमें सबसे महत्वपूर्ण आक्रमण था बी आंसर रहेगा सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया था इसने, है सबसे महत्वपूर्ण आक्रमण माना जाता है। इसके बाद दूसरा प्रश्न है, रुद्रम्वा किस वंश की प्रसिद्ध महिला शासक थी? रुद्रम्वा किस वंश की प्रसिद्ध महिला शासिका थी? तो इनके ऑप्शन कालकीय, यादव, चोल या हर्यक। दोस्तों इसमें सही आंसर है काकतीय वंश। इसके बाद अगला प्रश्न है, तराइन के द्वितीय युद्ध में किसने किसे पराजित किया था? तराइन के द्वितीय युद्ध में किसने किसे पराजित किया था? तो ऑप्शन आपको पृथ्वी पृथ्वीराज ने गौरी को, गौरी ने पृथ्वीराज को, गजनबी ने पृथ्वीराज को या लोधी ने गौरी को। तो इसका सही आंसर है गौरी ने पृथ्वीराज को पराजित किया था। मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज चौहान को पराजित किया था कब? तराइन के द्वितीय युद्ध में। इसके बाद अगला प्रश्न, लोदी वंश का अंतिम शासक कौन था? लोदी वंश का अंतिम शासक कौन था? इसका आंसर है इब्राहिम लोदी, यानी कि आंसर सी सही रहेगा, इब्राहिम लोदी। इसके बाद अगला प्रश्न, दिल्ली का प्रथम सुल्तान जिसने दक्षिण भारत राज्यों को पराजित करने का प्रयास किया था। दिल्ली का वह कौन सा शासक है या सुल्तान है जिसने दक्षिण भारतीय राज्य को पराजित करने का प्रयास किया था? तो इसका सही आंसर है अलाउद्दीन खिलजी ने किया था। इसके बाद अगला प्रश्न, लाख बख्श के नाम से जाना जाने वाला भारतीय शासक कौन था? लाख बख्श के नाम से जाने जाने वाला पैर जाना जाने वाला भारतीय शासक कौन था? तो इसका आंसर है कुतुबुद्दीन ऐबक था, यानी कि डी ऑप्शन इसका सही है, कुतुबुद्दीन ऐबक। इसके बाद अगला प्रश्न, गौरी के द्वारा जीते गए प्रदेशों की देखभाल के लिए किसे नियुक्त किया गया था? गौरी के द्वारा जीते गए प्रदेशों की देखरेख के लिए किसे नियुक्त किया गया था? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी कुतुबुद्दीन ऐबक को नियुक्त किया गया था और वह अपने देश वापस लौट गया था। इसके बाद अगला प्रश्न, आगरा नगर की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? आगरा नगर की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? दोस्तों इसका सही आंसर है सी आंसर, यानी या सिकंदर लोदी ने इस आगरा शहर की या आगरा नगर की स्थापना की थी। इसके बाद अगला प्रश्न, रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? तो इसका सही आंसर है डी ऑप्शन, इल्तुतमिश की पुत्री थी या बेटी थी। इसके बाद अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस खिलजी शासक ने दिल्ली के राज सिंहासन पर बैठने के लिए अपने ससुर की हत्या कर दी थी? अपने ससुर की हत्या करके दिल्ली की राजगद्दी पर बैठा था। तो इसका आंसर तो आप सभी जान चुके होंगे क्योंकि इनकी ये फिल्म आई थी जो थी पद्मावत। इसका आंसर है डी अलाउद्दीन खिलजी ने की थी अपने ससुर और चाचा की हत्या। ससुर या चाचा बोलते हैं उनको, क्योंकि उनके चाचा भी थे और ससुर भी बन गए थे बाद में। इसके बाद अगला प्रश्न, किसके शासनकाल में सबसे अधिक मंगोल आक्रमण हुए थे? किसके शासनकाल में सर्वाधिक या सबसे अधिक मंगोल आक्रमण हुए थे? तो इसका आंसर है बी ऑप्शन, यानी अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में सर्वाधिक मंगोलों ने आक्रमण किया था। इसके बाद अगला प्रश्न है, बारहवां प्रश्न है, महमूद गजनबी के आक्रमण के परिणाम स्वरूप कौन सा शहर फारसी संस्कृत का केंद्र बन गया था? कौन सा शहर फारसी संस्कृत का केंद्र बन गया था? तो इसका सही आंसर है ए ऑप्शन, यानी कि लाहौर शहर बन गया था फारसी संस्कृत केंद्र, लाहौर नगर या शहर। इसके बाद अगला प्रश्न है, भारत में मुस्लिम राज्य का संस्थापक किसे माना जाता है या संस्थापक कौन है या किसने मुस्लिम वंश की स्थापना की थी कब भारत में? तो इसका सही आंसर है ए ऑप्शन, मोहम्मद गौरी ने की थी मुस्लिम राज्य की स्थापना, मोहम्मद गौरी ने। इसके बाद अगला प्रश्न है, तेरहवीं सदी में सेना का सर्वोच्च अधिकारी क्या कहलाता था? सेना का सर्वोच्च अधिकारी क्या कहलाता कब? तेरहवीं सदी में। तो दोस्तों इसका आंसर है बी ऑप्शन, खान की उपाधि या खान के नाम से जाना जाता था। इसके बाद अगला प्रश्न है, भारत में गुलाम वंश का संस्थापक कौन था? भारत में गुलाम वंश का संस्थापक कौन था? तो इसका आंसर है ए ऑप्शन, कुतुबुद्दीन ऐबक ने गुलाम वंश की स्थापना की थी। इसके बाद अगला प्रश्न है, कुतुब मीनार के कार्य को किसने पूरा कराया था? कुतुब मीनार के कार्य को किसने पूरा करवाया था? इसका सही आंसर है सी ऑप्शन, इल्तुतमिश ने कराया था पूरा। इसके बाद अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से दिल्ली का पहला तुगलक सुल्तान कौन था? दिल्ली का पहला तुगलक सुल्तान कौन था? तो इसका सही आंसर है ए ऑप्शन, गयासुद्दीन तुगलक। गयासुद्दीन तुगलक दिल्ली का प्रथम तुगलक शासक या राजा है। इसके बाद अगला प्रश्न है, अल बरूनी किसके शासनकाल में इतिहासकार था? किसके शासनकाल में कार्यरत था? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, महमूद गजनबी के शासनकाल में था। इसके बाद अगला प्रश्न है, दक्षिण अफ्रीकी यात्री इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया था? दक्षिण अफ्रीकी इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया था? इसका सही आंसर है मोहम्मद बिन तुगलक, यानी कि सी ऑप्शन इसका सही है, मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आया था। इसके बाद अगला प्रश्न है, किसने अपने आप को खलीफा घोषित किया था? किसने अपने आप को खलीफा घोषित किया था? इसका सही आंसर है मुबारक शाह खिलजी ने किया था अपने आप को खलीफा घोषित, यानी कि डी ऑप्शन इसका सही है। इसके बाद अगला प्रश्न है, ग्यारहवीं सदी के भारत का दर्पण किसे कहा जाता है? ग्यारहवीं सदी के भारत का दर्पण किसे कहा जाता है? तो इसका सही आंसर है ए ऑप्शन, किताब उल हिंद को कहा जाता है, किताब उल हिंद को कहा जाता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, बेहिंद का युद्ध किसके बीच लड़ा गया था? बेहिंद का युद्ध किसके बीच लड़ा गया था? इसका सही आंसर है ए ऑप्शन, महमूद गजनबी और आनंदपाल के बीच लड़ा गया था। महमूद गजनबी और आनंदपाल के मध्य लड़ा गया था बेहिंद का युद्ध। इसके बाद अगला प्रश्न है, दिल्ली सल्तनत का प्रथम सुल्तान कौन था जिसने स्थायी सेना रखी थी? दिल्ली का, दिल्ली सल्तनत का प्रथम सुल्तान कौन था जिसने स्थायी सेना रखी थी?
इसका आंसर है अलाउद्दीन खिलजी, यानी कि ऑप्शन बी इसका सही है। अलाउद्दीन खिलजी ने स्थायी सेना रखी थी। इसके बाद अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन गुलरुखी के उपनाम से कविताएं लिखा करता था? गुलरुखी के उपनाम से कविताएं लिखा करता था। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी सिकंदर लोदी लिखा करता था। इसके बाद अगला प्रश्न है, अलाई दरवाजा किसका मुख्य द्वार है? अलाई दरवाजा किसका मुख्य द्वार है? दोस्तों अलाई दरवाजा कुतुब मीनार का मुख्य दरबार का नाम है, या कुतुब मीनार का मुख्य दरबार अलाई दरवाजे के नाम से जाना जाता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, लोदी वंश का संस्थापक कौन था? लोदी वंश का संस्थापक कौन था? तो इसका सही आंसर है बी ऑप्शन बहलोल लोदी। बहलोल लोदी था लोदी वंश का संस्थापक। दोस्तों यह वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ दोस्तों लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए दोस्तों इसके बाद मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय माता दी।